Hi everyone, 20 plus English structures आज की इस क्लास में सीखेंगे, जिसका प्रयोग आप डेली बोलचाल में करते हैं। इन सभी वर्ड्स को अंग्रेजी में कैसे बोला जाता है, सेंटेंसेस कैसे बनाया जाता है, structures कब प्रयोग होते हैं, कैसे प्रयोग होते हैं, सब कुछ इस क्लास में सीखेंगे। फर्स्ट है कैसे भी। अब कैसे भी जैसे बोला जाता है तो इसका अंग्रेजी होता है एनी हाउ। एनी हाउ का प्रयोग आप sentence के शुरू में करेंगे, इसके बाद आपका सब्जेक्ट आएगा, वर्ब आएगा, ऑब्जेक्ट आएगा, अकॉर्डिंग टू टेंस। जैसा भी टेंस होगा उसके अनुसार आप structure का प्रयोग करेंगे, लेकिन सभी structure के शुरू में एनी हाउ का प्रयोग करेंगे। कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं। कैसे भी मैं किताब खरीदना चाहता हूँ, कैसे भी, anyhow I want to buy the book. कैसे भी रमेश अंग्रेजी सीख लिया, बहुत सारे मुश्किलें आया लेकिन कैसे भी रमेश अंग्रेजी सीख लिया, anyhow Ramesh learn English. कैसे भी मैं वहां जाना नहीं चाहता हूँ, anyhow I don't want to go there. कैसे भी मैं वहां जाना नहीं चाहता हूँ, anyhow I don't want to go there. इन सभी वाक्यों को आप डेली बोलचाल में प्रयोग कीजिए। नेक्स्ट है कभी भी, और इसका मतलब है एनी टाइम। इसका प्रयोग आप sentence के लास्ट में करेंगे, क्योंकि जब भी आप टाइम की बात करते हैं उससे आप sentence के लास्ट में ही प्रयोग करते हैं। तुम कभी भी यहाँ आ सकते हो, यू आर इनवाइटेड। तो कैसे होगा, यू कैन कम हियर, तुम यहाँ आ सकते हो। एनी टाइम मीन्स कभी भी, वो कभी भी किताब ले सकता है, he can take a book any time. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि sentence के लास्ट में एनी टाइम का प्रयोग हुआ है। मैं कभी भी तुम्हें बुला सकता हूँ, I can call you any time. I can call you any time, मैं कभी भी तुम्हें बुला सकता हूँ। तो इस तरीके से आप वाक्य का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो वर्ड है गाइस वो है और भी, और इसका अंग्रेजी मतलब होता है मैनी मोर। इसका structure इस प्रकार से होते हैं, बिना structure के कोई भी sentence आप प्रॉपर तरीके से नहीं बना सकते, इसलिए structure पर फोकस देना पड़ेगा। अगर आपको ये पता है कि structure मुझे पता है, सब्जेक्ट आएगा, वर्ब आएगा, ये आएगा, वो आएगा, तो फिर आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। जिसको नहीं आता वो फोकस करेंगे कि वर्ब के बाद आप मैनी मोर का प्रयोग करेंगे, इसके बाद ही कोई ऑब्जेक्ट आएगा। मैं और भी यह, मैं और भी जगह जाना चाहता हूँ। और भी के साथ आप कोई भी नाउन का प्रयोग करते हैं, मैं आपको बता दूं, क्योंकि यहाँ पर जगह जो है ना इसके लिए प्लेस प्रयोग करते हैं अंग्रेजी में, तो ये नाउन होता है। इससे I want to go to, मैं जाना चाहता हूँ, मैनी मोर प्लेस मतलब और भी जगह। मैं अभी यहाँ पर आया हूँ, मैं और भी जगह जाना चाहता हूँ, जैसे कि मैं रेड फोर्ट आया हुआ हूँ, मैं जाना चाहता हूँ ताजमहल, फिर मैं और भी जगह जाना चाहता हूँ जहाँ पर मुझे घूमना है, विजिट करना है, इस तरीके से। वो और भी लोगों से मिलना चाहता है, मतलब वो जितने लोगों से मिला ये एनफ नहीं है, वो और भी लोगों से मिलना चाहता है। ही वांट्स टू मीट, वो मिलना चाहता है मैनी मोर पीपल, और भी लोगों से। तुम और भी खाने की कोशिश कर रहे हो, you are trying to eat many more. तो इस तरीके से आप प्रयोग कर सकते हैं। अब क्या चीज खाने की, जो भी चीजें खाने की आप बात करेंगे उससे आप लास्ट में लगा सकते हैं, नो डाउट। नेक्स्ट हमारे पास जो वर्ड है वो है जब कभी, और इसका प्रयोग करते हैं अंग्रेजी में व्हेन एवर से, और सेंटेंस के लास्ट में नहीं बल्कि सेंटेंस के शुरू में इसका प्रयोग करते हैं, इतना ध्यान रखेंगे। जिससे अंग्रेजी में सेंटेंस है कि whenever you come here, जब कभी तुम यहाँ आते हो, या तुम जब कभी यहाँ आते हो, इस तरीके से। वो जब कभी अंग्रेजी बोलता है तो whenever he speaks English. देखिए व्हेन एवर के बाद जो भी सेंटेंस आएगा उससे आप प्रॉपर तरीके से टेंस के अनुसार लिख देंगे। वे लोग जब कभी रमेश से मिला तो whenever they met Ramesh, तो इससे आप सेंटेंस बनाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो वर्ड है वो है फिर भी, और फिर भी का अंग्रेजी में मतलब होता है इवन देन। मैं वो सभी शब्द बता रहा हूँ जिसका प्रयोग आप डेली बोलचाल में काफी ज्यादा करते हैं, लेकिन नहीं जानने के कारण आप, अ, रुक जाते हैं, आप स्टक कर जाते हैं। तो so you can't stuck because I am going to tell you about these all words which you can use properly in your spoken English, in your daily life English. देखिए फर्स्ट हमारे पास जो वर्ड है यहाँ पर है इवन देन, क्योंकि सेंटेंस के शुरू में इसका प्रयोग करते हैं। इसके बाद सब्जेक्ट आएगा, वर्ब आएगा, ऑब्जेक्ट आएगा। फिर भी मैं उससे बात करता हूँ, इस तरीके से आप बोलते हैं, इससे वो मुझे गाली देता है, वो मेरा इंसल्ट करता है, फिर भी मैं उससे बात करता हूँ। तो आप वहां पर बोलेंगे even then I talk to him. फिर भी वो बाजार जा रही है, even then she is going to market. फिर भी तुम लोग वहां जाते हो, even then you go there. तो सेंटेंसेस आप ऐसे ही कई सारे बना सकते हैं बहुत ही इजी तरीके से। अगला जो वर्ड है वो है कहीं भी, और कहीं भी का अंग्रेजी होता है एनीवेयर, और इससे आप सेंटेंस के शुरू में लास्ट में दोनों जगह लगा सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि ज्यादातर लोग एनीवेयर का प्रयोग सेंटेंस के लास्ट में ही करते हैं, लेकिन spoken english में क्या होता है कि आप शुरू में लास्ट में कहीं भी लगा सकते हैं, लेकिन अगर मैं ग्रामर के तरीके की बात करूं तो वहां पर आप लास्ट में ही लगाएंगे। इससे मैं कहीं भी नहीं जाऊंगा, I will not go anywhere, या anywhere I will not go, इससे भी बोल सकते हैं। वो कहीं भी नहीं पढ़ने गई, तो यहाँ पर दो बार नहीं है तो एक बार आप कर देंगे। She did not go to a study, वो पढ़ने के लिए गई नहीं गई, एनीवेयर कहीं भी, क्योंकि एनीवेयर का मतलब है कहीं भी और नॉट का मतलब हो गया नहीं, कहीं भी नहीं, इस तरीके से। तुम लोग कहीं भी उससे नहीं मिला, you did not meet him anywhere, इस तरीके से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं।
नेक्स्ट हमारे पास कभी कभी, और इसका अंग्रेजी होता है समटाइम्स। कभी कभी मतलब बीच बीच में, कभी कभी वो अंग्रेजी में बात करता है, तो sometimes he talks in English. कभी कभी तुम लोग उससे मिलते हो, समटाइम्स यू मीट हिम। कभी कभी प्रिया खाना पकाती है, समटाइम्स प्रिया कुक्स फूड। तो इससे आप सेंटेंसेस बनाते हैं, बड़े ही आसानी से आप सेंटेंसेस बनाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं guys, because you know the more you practice the better you learn. तो अगला जो हमारा वर्ड है वो है जबकि, और जबकि का अंग्रेजी होता है वेयर एज, और इसका structure होता है whereas subject verb object. मतलब कि वेयर एज का प्रयोग sentence के शुरू में करेंगे या फिर वेयर एज से पहले भी आप एक sentence प्रयोग कर सकते हैं, मतलब इससे कंजंक्शन के रूप में प्रयोग करेंगे दो sentence के बीच में, दो क्लाउज के बीच में। अब एग्जाम्पल देखिए, मैं सो रहा हूं जबकि तुम मोबाइल चला रहे हो, I am sleeping, मैं सो रहा हूं, ये क्लाउज हो गया। वेयर एज जबकि you are using a mobile, तुम मोबाइल चला रहे हो। वो मैच खेलता है जबकि रमेश गेम खेलता है। ही प्लेस क्रिकेट, वो मैच खेलता है, क्रिकेट खेलता है। वेयर एज जबकि Ramesh plays the game, Ramesh game खेलता है। प्रिया खाना पकाई जबकि तुम सोई रही, तो प्रिया कुक्ड फूड, प्रिया खाना पकाई। वेयर एज जबकि यू केप्ट स्लीपिंग, तुम सोई रही। कोई काम करता रहा, केप्ट के साथ वी फोर का प्रयोग करते हैं। अगला जो वर्ड है वो है किसी को भी, और इसका अंग्रेजी में मतलब होता है to anyone. Subject verb object और लास्ट में टू एनी वन का प्रयोग करेंगे, जिससे वो किसी को भी किताब नहीं दिया। He didn't give a book to anyone. Ramesh किसी को भी मोबाइल नहीं दिया। Ramesh did not give a mobile to anyone. तुम किसी को भी बाइक नहीं दिया। You did not give the bike to anyone. तो इस तरीके से प्रयोग किया जाता है। I hope you are getting every word, every concept. वैसे भी, और वैसे भी का अंग्रेजी होता है एनीवे। एनीवे sentence के शुरू में प्रयोग करेंगे, इससे वैसे भी मैं वहां नहीं जाऊंगा। Anyway I will not go there. वैसे भी तुम लोग शादी में नहीं गया। Anyway you didn't go in the marriage. वैसे भी रिया अंग्रेजी सीख रही है। Anyway Riya is learning English. मैं बता दूं कि इसका प्रयोग कब करते हैं। इसका प्रयोग तब करते हैं जब आपको कोई काम करना था लेकिन आपने नहीं किया। जैसे वैसे भी मैं वहां नहीं जाऊंगा, मतलब कि मेरे कुछ रीजन है, कुछ काम है, मुझसे अर्जेंट काम है, वैसे भी मैं वहां नहीं जाऊंगा, चाहे मुझे वो इनवाइट करे या ना करे। आज भी इसका मतलब है इवन टुडे, और sentence के शुरू में प्रयोग कर सकते हैं। इससे तुम लोग आज भी वहां जा रहे हो, even today you are going there. मैं आज भी साइकिल चलाता हूँ, इस तरह से बोलते हैं ना कि आज भी मैं वही क-, वो काम करता हूँ जो मैं पास्ट में क्या करता था। Even today I ride a bicycle.
प्रिया आज भी खाना पकाई, even today Priya cooked food. तो इससे आप सेंटेंसेस बनाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो वर्ड है वो है ज्यों ही, और ज्यों ही का अंग्रेजी वर्ड होता है एज सुन एज। मतलब एज सुन एज सब्जेक्ट होगा, वर्ब होगा, ऑब्जेक्ट होगा। ज्यों ही वो आया मैंने मोबाइल चलाना छोड़ दिया। As soon as I left using a mobile. अब जैसे ही वो आया तो उसका अंग्रेजी तो लिखना पड़ेगा। As soon as he came, जैसे ही वो आया, I left using a mobile, मैंने मोबाइल चलाना छोड़ दिया। जो ही प्रिया अंग्रेजी बोली मैं हैरान हो गया, क्योंकि उससे अंग्रेजी नहीं आता था, लेकिन वो अचानक से अंग्रेजी कैसे बोलने लगी। As soon as Priya spoke English I got shocked. जो ही तुम बाजार गया वो घर आ गया। As soon as you went to market he came to house. तो इस तरीके से आप इसका प्रयोग करते हैं। अगला जो शब्द है वो है फिर तो, और फिर तो का अंग्रेजी एक वर्ड है वो है देन, और देन का मतलब तब भी बोलते हैं, फिर तो भी बोलते हैं। सेंटेंस के शुरू में इसका प्रयोग करेंगे। फिर तो मैं वहां नहीं जाऊंगा, मतलब जैसे कि आप कोई सिचुएशन रख सकते हैं कि वहां पर लड़ाई होने वाला है, तो मैं पहले ही मुझसे पता चल गया तो फिर तो मैं वहां नहीं जाऊंगा, तो then I will not go there. फिर तो रवि उससे पैसे नहीं देगा, then Ravi will not give him money. फिर तो तुम लोग यहाँ रह सकते हो, then you can live here. तो कोई सिचुएशन रख के आप अगर सेंटेंस को समझेंगे तो बेहतर तरीके से समझ आता है। नेक्स्ट है वैसे तो, और वैसे तो अंग्रेजी है ऑल दो। ऑल दो सेंटेंस के शुरू में प्रयोग करेंगे। इससे बोलते हैं वैसे तो वो अमीर है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ऑल दो ही इज रिच, वैसे तो तुम लोग बहुत आलसी हो। Although you are so lazy, वैसे तो सुमन ईमानदार है। Although Suman is honest. अगला वर्ड है इसीलिए तो, और इसीलिए तो का मतलब है दैट्स वाई, और इसे सेंटेंस के शुरू में प्रयोग कर सकते हैं। इसे इसीलिए तो मैं तुमसे बात नहीं करता हूँ, that's why I don't talk to you. इसीलिए तो रवि काम नहीं करता है, तुम हमेशा डांटते रहते हो, काम नहीं करता है, that's why Ravi doesn't work. इसीलिए तो प्रिया वहां नहीं गई, that's why Priya didn't या did not go there. तो इससे आप सेंटेंसेस बनाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास वर्ड है मैं तो, और मैं तो अंग्रेजी है सो आई, जिससे मैं तो अंग्रेजी बोलता हूँ, सो आई स्पीक इंग्लिश। मैं तो बाजार जाता हूँ, so I go to market. मैं तो किताब पढ़ता हूँ, so I read the book. मैं तो सुबह में टहलता हूँ, मैं तो स्कूल जाता हूँ। कोई भी काम आप बता सकते हैं इस तरीके से। अब ये तुम तो, और तुम तो का मतलब हो गया सो यू, इसे तुम तो झूठ बोलते हो, सो यू टेल अ लाई। तुम तो सो रहे हो, कैसे, अ, ऑफिस जाओगे, सो यू आर स्लीपिंग। तुम तो किताब पढ़ रहे हो, so you are reading a book. तो इससे आप सेंटेंसेस बना सकते हैं। अगला जो वर्ड है वो है वरना तो, और इसका अंग्रेजी होता है और एल्स। और एल्स के बाद सब्जेक्ट होगा, वर्ब होगा, ऑब्जेक्ट होगा। इससे वरना तो मैं उससे बात नहीं करूंगा, or else I will not talk to him. वरना तो रवि फेल हो जाएगा, or else Ravi will fail.
वरना तो प्रिया पैसे नहीं देगी, और else Priya will not give money. तुम्हें बताना पड़ेगा, तुम्हें कहना पड़ेगा, वरना वो पैसे नहीं देगी। इस तरीके से आप इसका प्रयोग करते हैं। अगला जो शब्द है वो है मैं तो। अब मैं तो के लिए आप लगाएंगे आई do we one. इससे मैं तो कि मैं किताब पढ़ता तो हूँ, इम्फेटिक सेंटेंस है, तो I do read the book. मैं उससे मिलता तो हूँ, आई do meet him. मैं स्कूल जाता तो हूँ, I do go to school. तो इससे आप प्रयोग कर सकते हैं, सेंटेंसेस बना सकते हैं। अगला जो वर्ड है मैं करा तो, अब I did we one लगेगा। इससे मैं पत्र लिखा तो था, I did write a letter. वो किताब पढ़ा तो था, he did read the book. तो इस तरीके के सेंटेंस आप बना सकते हैं। सब्जेक्ट आएगा, डिड आएगा, we one आएगा, ऑब्जेक्ट आएगा, इस तरीके से। नेक्स्ट है तब तक तो, और इसका मतलब है अंटिल then. इससे तब तक तो वो चला जाएगा, until then he will go away. तब तक तो तुम वहां पहुंच जाओगे, until then you can reach there. तो मैं बता दूंगा इसकी अंटिल then का प्रयोग आप इस तरीके से सेंटेंस में प्रयोग करते हैं। इसका आप सिर्फ spoken english में प्रयोग करेंगे क्योंकि स्पीकिंग में इस सभी का प्रयोग कर सकते हैं बड़ी आसानी से। लेकिन अगर मैं ग्रामर की बात करूं तो यहाँ पर विल हटाना पड़ेगा और इससे गो को गोज करना पड़ेगा। इस तरीके से कुछ कंजंक्शन के रूल्स होते हैं, उससे देखना पड़ता है। नेक्स्ट है कोई भी, और इसका मतलब है एनी वन, जिससे कोई भी यहाँ आ सकता है, एनी वन मे कम हियर। कोई भी अंग्रेजी सीख सकता है, any one can learn English. कोई भी काम कर सकता है, एनी वन कैन वर्क। तो इससे आप इसका प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है तो क्या, मतलब सो व्हाट। जैसे सो व्हाट के बाद सब्जेक्ट आएगा, वर्ब आएगा, ऑब्जेक्ट आएगा। तो क्या वो पैसे नहीं देगा, so what he will not give money. तो क्या तुम कमरे की सफाई नहीं करोगे, so what you will not clean rooms. तो इस तरीके से आप इसका प्रयोग करते हैं। So guys, thanks for watching, that's all for today.